सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक हैं, अच्छे हैं, मस्त और स्वस्थ हैं। अपनी पढ़ाई को आप निरंतर जारी रख पा रहे हैं। तो साथियों करते हैं शुरू अपन। अपना चल रहा था WORLD Geography में MAP SERIES, और MAP SERIES में आज अपन चर्चा करने वाले हैं आस्ट्रेलिया के मैप की या आस्ट्रेलिया के मानचित्र की। जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये अपन आज आस्ट्रेलिया के मानचित्र की चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे। तो देखिएगा, पहले इसके चारों तरफ की जो स्थितियाँ हैं उनको अपन जान लेते हैं। जैसा कि आपको पता है कि आस्ट्रेलिया जो है, इस आस्ट्रेलिया के अपने बिल्कुल ठीक जो अपना दाहिना हाथ है उधर कौन सा महासागर आता है, तो अपना उत्तर बनेगा गुरुजी उधर आता है प्रशांत महासागर। लो मैं लिख देता हूँ कौन सा महासागर आता है, तो आपका उत्तर बनेगा इधर आता है प्रशांत महासागर। चलो अच्छी बात है। अब ये प्रशांत महासागर है आपको पता है, तो बिल्कुल ठीक अपने बाएँ हाथ की तरफ ये कौन सा महासागर है, तो आपका जवाब बनेगा ये है हिंद महासागर। कौन सा महासागर है? ये हिंद महासागर। अब साथियों देखिएगा, इसके ऊपर और नीचे की अगर अपन बात करें क्या-क्या है, तो अपन देखते हैं। यहाँ जो आपको ये वाला पूरा का पूरा फील्ड दिख रहा है ये क्या है, साथियों गौर करेंगे, इसे अपन कहते हैं ग्रेट ऑस्ट्रेलियन खाड़ी। यानी ये खाड़ी है, कौन सी खाड़ी है भाई साहब? इस खाड़ी को कहते हैं ग्रेट ऑस्ट्रेलियन खाड़ी। अपन बात करेंगे कि ये अपने आप के अंदर क्या है, यानी खाड़ी वैसे तो एक ही नाम आता है लेकिन अंग्रेजी में इनको अलग-अलग कहते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा बे ऑफ बंगाल है, आपने सुना होगा गल्फ ऑफ मैक्सिको है, यानी ये अलग-अलग बे अलग होता है, गल्फ अलग होता है, क्रिक अलग होती है, बाइट अलग होती है। ग्रेट ऑस्ट्रेलियन है, ये अपने आप के अंदर क्या है, ये बाइट है। करेंगे चर्चा अलग-अलग की, अलग वीडियो के अंदर आपसे लेके आऊँगा मैं। अब उसके बाद में आस्ट्रेलिया के नीचे जो आपको पार्ट दिख रहा है ये पूरा का पूरा पार्ट कौन सा है, यानी आप देख पाएँगे ये वाला जो पूरा का पूरा भाग है ये क्या है, तो अपन कहेंगे इस पूरे के पूरे भाग को मित्रों क्या कहा जाता है, ये है तस्मानिया। क्या है, इधर लिख देता हूं मैं, ये है तस्मानिया। अब साथियों गौर करना, तस्मानिया और आस्ट्रेलिया इन दोनों के बीच में क्या है, तस्मानिया और आस्ट्रेलिया इन दोनों के बीच में एक, अ, बड़ा सारा ये क्या है, ये जल संधि है। यानी ये जो जल क्षेत्र है आप यूँ कह सकते हैं तस्मानिया और आस्ट्रेलिया इन दोनों के बीच में ये वाला जो क्षेत्र है इसे क्या कहा जाता है, इसे नाम दिया जाता है बास जल संधि। अब प्रश्न आपसे पूछ लिया जाए कि बास जल संधि ये किस किस के बीच में, तो अपना उत्तर बनेगा कि बास जल संधि ये तस्मानिया और आस्ट्रेलिया के बीच में है। किस किस के बीच में? ये तस्मानिया और आस्ट्रेलिया के बीच में। अब आप कहेंगे गुरुजी हमें एक चीज़ और दिख रही है, बिल्कुल दिख रही होगी कि ये क्या है, ये जो यहाँ पे भी ये तो पूरी बड़ी खाड़ी होगी जिसे ग्रेट ऑस्ट्रेलियन खाड़ी कहते हैं। अब ग्रेट ऑस्ट्रेलियन खाड़ी के बाद में ये भी तो खाड़ी है ना, इस खाड़ी को मित्रों कहा जाता है स्पेंसर की खाड़ी। कौन सी खाड़ी कहते हैं इसको? इसको कहते हैं स्पेंसर की खाड़ी। ठीक है, यानी ये कौन सी खाड़ी होगी? ये होगी स्पेंसर की खाड़ी, जो ग्रेट ऑस्ट्रेलियन खाड़ी का एक पार्ट है, एक भाग है। चलो गुरुजी बहुत अच्छी बात है। इसके बाद साथियों देखिएगा, अगर अपन बात करें कि ये वाली कौन सी खाड़ी है, तो आप कहेंगे ये वाली जो खाड़ी है, ये जो आप देख पा रहे हैं, एक मिनट के लिए मैं यहाँ, हाँ, ये वाली जो खाड़ी है साथियों, इस वाली खाड़ी को क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे इस वाली खाड़ी को नाम दिया जाएगा कारपेंट्रिया की खाड़ी। कौन सी खाड़ी? तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, इस खाड़ी को कहते हैं कारपेंट्रिया की खाड़ी। कौन सी खाड़ी कहेंगे? इसे कहेंगे कारपेंट्रिया की खाड़ी। यानी अपन ऑस्ट्रेलिया के बाहर बाहर की चीज़ें हैं उनको एक मैप में देखेंगे और ऑस्ट्रेलिया के अंदर की जो चीज़ें हैं उनको एक मैप में देखें। महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ें हैं ना। ये क्या है? कारपेंट्रिया की खाड़ी है। इसके बाद जैसे अपन इधर चलते हैं तो अपने पास एक आती है, ये वाला जो पार्ट आप देख पा रहे हैं, ये वाला जो पार्ट है ना, इस वाले पार्ट को क्या नाम दिया जाएगा साथियों, गौर करना, ये वाला जो पार्ट है इसे नाम दिया जाता है जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी। जबकि इसके बाद ये इतना इतना जो भाग है, ये वाला जो भाग है, इसे क्या कहा जाता है? तिमोर सागर। यानी इस वाले भाग को क्या नाम दिया जाता है? तो अपन लिख सकते हैं इस वाले भाग को नाम दिया जाता है तिमोर सागर। क्या नाम दिया जाता है भाई साहब? इस वाले भाग को नाम दिया जाता है तिमोर सागर। ये क्या है? अब एक एक को अपन देखेंगे कौन कौन से भाग को क्या क्या कहा जाता है साथियों। ये क्या है? तिमोर सागर है पूरा का पूरा। ये यहाँ पे क्या है? यहाँ पे आपका जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी है। ये कौन सी खाड़ी होगी? ये कारपेंट्रिया की खाड़ी होगी। ये पूरा का पूरा महासागर कौन सा हो गया? हिंद महासागर हो गया। यहाँ ऑस्ट्रेलिया के ठीक नीचे क्या है? ग्रेट ऑस्ट्रेलियन खाड़ी है। उसके बाद ये पूरा का पूरा देश कौन सा हो गया? तस्मानिया हो गया। इसके बाद में अपन ने बात की ये क्या? प्रशांत महासागर हो गया। ठीक है, तो ये चारों तरफ के महत्वपूर्ण सागर और महासागर हो गए। अगर अपन बात करेंगे ना, ये वाला जो पार्ट है ना, ये है आराफुरा सागर। अपन जब प्रशांत महासागर का अलग से वीडियो बनाएंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि इस वाले सागर को क्या कहते हैं, आराफुरा सागर कहते हैं। जबकि प्रशांत महासागर का ये वाला भाग क्या कहलाता है? इसे कहते हैं कोरल सागर। क्या कहते हैं? कोरल सागर कहते हैं। तो ये तो ऑस्ट्रेलिया के बाहर की छोटी छोटी चर्चा हो गई। अब अपन ऑस्ट्रेलिया के बाहर के बाद में ऑस्ट्रेलिया के अंदर क्या क्या है उनकी भी बात करेंगे ना, तो देखते हैं अंदर क्या क्या देखिएगा। अब अपन साथियों बात करें कि ऑस्ट्रेलिया का जो अंदर वाला भाग है वहां क्या क्या देखिएगा। अब अंदर क्या क्या आएगा देखिएगा। ऑस्ट्रेलिया है, इस ऑस्ट्रेलिया के अपन ने भाग देख लिए। अब साथियों देखिएगा इस वाले भाग को क्या नाम देंगे? इस वाले भाग को नाम दिया जाएगा पश्चिम ऑस्ट्रेलिया। कोई दिक्कत नहीं गुरुजी, ये तो बिल्कुल ईजी बात हो गई। यानी इस वाले को क्या कहेंगे भाई, जो पश्चिम में उसको पश्चिम ऑस्ट्रेलिया कहेंगे। इसके बाद में जो उत्तर में उसे क्या कहेंगे, उसे उत्तर ऑस्ट्रेलिया कहेंगे या उत्तरी प्रदेश कह देंगे। ये क्या हो गया, उत्तरी प्रदेश हो गया। इस उत्तर प्रदेश के बाद में अगर बात करें नीचे की ओर, इसको क्या कहा जाएगा, इसे कहा जाएगा दक्षिण ऑस्ट्रेलिया। इसे क्या नाम दिया जाएगा, इसे नाम दिया जाएगा दक्षिण ऑस्ट्रेलिया। इस दक्षिण ऑस्ट्रेलिया के बाद में फिर आगे चलेंगे अपन, अब ये वाले भाग क्या कहलाएँगे? क्या इनको पूर्वी ऑस्ट्रेलिया कहेंगे क्या? नहीं। इस वाले भाग को क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है क्वींसलैंड। इसे क्या कहा जाएगा? इसे कहा जाता है क्वींसलैंड। यानी अपन कहें ऑस्ट्रेलिया के छह राज्य हैं, यूँ मानिएगा जैसे भारत के अंदर अट्ठाईस राज्य हैं ना, उसी प्रकार ऑस्ट्रेलिया में छह राज्य हैं। क्वींसलैंड के बाद में अब ये साउथ के अंदर रह गया थोड़ा सा, तो इसे कहते हैं न्यू साउथ वेल्स। क्या कहते हैं इसको? इसे कहा जाता है न्यू साउथ वेल्स। और न्यू साउथ वेल्स के बाद में ये वाला जो पार्ट है मित्रों, इसे कहा जाता है विक्टोरिया। इसे क्या कहा जाता है? इसे कहते हैं विक्टोरिया। अब गौर करेंगे, विक्टोरिया के बाद में ये कौन सा है? तो अपन कहेंगे इसे कहा जाता है तस्मानिया। ये आ गया जी कौन सा? ये आ गया तस्मानिया। अब साथियों गौर करना, इसके बाद अपने इन छह प्रदेश में, छह प्रदेश याद हो गए, इसे क्या कहेंगे? तो अपन कहेंगे पश्चिम ऑस्ट्रेलिया। ये क्या है? उत्तर ऑस्ट्रेलिया। ये क्या है? क्वींसलैंड है। ये क्या है? दक्षिण ऑस्ट्रेलिया। ये क्या है? न्यू साउथ वेल्स है। ये क्या है? विक्टोरिया। और ये क्या है? तस्मानिया। ठीक है, अब देखिएगा अपन बात करेंगे एक एक की, अलग अलग की बात करेंगे कि क्या क्या इनसे विशेष प्रश्न बन सकते हैं और अपन बना सकते हैं ना। देखिएगा, अगर अपन चलें क्वींसलैंड से, कहाँ से चलें? क्वींसलैंड से। तो साथियों क्वींसलैंड के अंदर आपको याद रखना होगा कि क्वींसलैंड जो है इसका मुख्य शहर कौन सा है, इसका मुख्य शहर कौन सा है? तो साथियों गौर करेंगे, क्वींसलैंड जो है इसका यहाँ पे, यहाँ पे मुख्य शहर आता है और इस शहर को अपन क्या कहते हैं? ब्रिस्बेन कहते हैं। क्या कहते हैं क्वींसलैंड के शहर को? तो अपना नाम आएगा क्वींसलैंड का जो शहर है, क्वींसलैंड की जो अपन कहें राजधानी मानिएगा एक तरीके से, इसे क्या कहते हैं? ब्रिस्बेन। क्या कहते हैं? ब्रिस्बेन कहते हैं। ठीक है, ब्रिस्बेन के बाद में अपन आओ न्यू साउथ वेल्स में। न्यू साउथ वेल्स की जो राजधानी है, इस राजधानी को क्या कहा जाता है? तो अपन कहेंगे न्यू साउथ वेल्स की जो है उसे कहते हैं सिडनी। यानी न्यू साउथ वेल्स जो है इसका जो मुख्य शहर आता है साथियों, इसे क्या कहा जाता है? तो अपन कहेंगे इसे कहा जाता है सिडनी। क्या कहेंगे? सिडनी कहेंगे। इसके बाद में बात आती है विक्टोरिया की। अब विक्टोरिया की राजधानी या विक्टोरिया का मुख्य शहर, छह शहर याद रखने हैं, छह पार्ट याद रखने हैं ना। विक्टोरिया का जो मुख्य शहर है वो है मेलबर्न। नाम सुना होगा आपने, गुरुजी बिल्कुल सुन रखा है, सुन रखा है तो याद भी कर लीजिएगा साथ साथ। ये कौन सा है? ये है मेलबर्न। कौन सा है? मेलबर्न। इसके बाद में आ जाओ दक्षिण ऑस्ट्रेलिया। अब दक्षिण ऑस्ट्रेलिया का शहर कौन सा है? तो आप कहेंगे दक्षिण ऑस्ट्रेलिया का शहर बिल्कुल ये वाला जो पार्ट है ना, यहाँ पे जाके आता है, जिसे कहते हैं एडिलेड। क्या कहते हैं? दक्षिण ऑस्ट्रेलिया का जो शहर है इसे कहते हैं एडिलेड कहते हैं ना। उसके बाद बात करें पश्चिम ऑस्ट्रेलिया। अब पश्चिम ऑस्ट्रेलिया का जो शहर है इसे नाम दिया जाता है पर्थ। पश्चिम ऑस्ट्रेलिया का शहर कौन सा है? तो एक मिनट, एक मिनट के लिए गड़बड़ हो गया क्या मामला?
हाँ जी, अपन बात कर रहे थे पश्चिम ऑस्ट्रेलिया का जो शहर है इसको क्या कहा जाता है? पर्थ कहा जाता है। पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के शहर को क्या कहा जाता है? पर्थ कहा जाता है। एक मिनट देख लेते हैं अपन। पश्चिम ऑस्ट्रेलिया का जो शहर है इस शहर को क्या नाम दिया जाएगा? यहाँ पे पश्चिम ऑस्ट्रेलिया का जो शहर है इसे कहा जाता है साथियों पर्थ। क्या कहा जाता है? पर्थ कहा जाता है। जबकि बात करें अपन उत्तर ऑस्ट्रेलिया, उत्तर ऑस्ट्रेलिया का शहर कौन सा आएगा? तो अपन कहेंगे उत्तर ऑस्ट्रेलिया वाला जो शहर है इसे नाम दिया जाता है डार्विन। क्या नाम दिया जाता है? डार्विन। तो अपन लिख सकते हैं उत्तर ऑस्ट्रेलिया का शहर क्या आएगा? डार्विन। और इसी डार्विन को कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया का प्रवेश द्वार। क्या कहा जाता है इसे? ऑस्ट्रेलिया का प्रवेश द्वार कहते हैं। एक बार वापस से रिपीट कर देता हूं मैं, आप शायद वो स्लाइड डिलीट हो गई, पीछे चलेगी। एक मिनट, क्या हो रहा है भैया? हाँ, थोड़ा समस्या आ रही है ना, देखिएगा। अपन अगर यहाँ से चलें कि इस वाले भाग को क्या नाम दिया जाएगा, तो अपना उत्तर आएगा इस वाले भाग को नाम दिया जाता है ब्रिस्बेन। इसे क्या नाम देंगे जी? इसे नाम देंगे ब्रिस्बेन। सबसे बिल्कुल जो आपका क्या है, सबसे पहले पहले याद रखिएगा ब्रिस्बेन है। ब्रिस्बेन के बाद में आगे चले तो यहाँ पे क्या आएगा? यहाँ पे जो राजधानी है वो सिडनी है, ठीक है। सिडनी के बाद में आगे बात करेंगे अपन तो यहाँ पे क्या आएगा? सिडनी के बाद में यहाँ पे जैसे अपन बात करेंगे तो अपने पास आ जाएगा मेलबर्न। क्या आ जाएगा? मेलबर्न आ जाएगा। ये रहा जी मेलबर्न। मेलबर्न के बाद में अपन बात करें दक्षिण ऑस्ट्रेलिया, तो दक्षिण ऑस्ट्रेलिया के अंदर कौन सा आ जाएगा? यहाँ पे एडिलेड आ जाएगा। और एडिलेड के बाद में अपन बात करेंगे तो यहाँ पे कौन सा आएगा? यहाँ पे आएगा पर्थ। कौन सा आएगा? पर्थ आएगा। और बात करें अपन उत्तर ऑस्ट्रेलिया की, तो उत्तर ऑस्ट्रेलिया के अंदर अपने आपको बताया डार्विन। डार्विन को ही कहा जाता है, डार्विन को ही क्या कहते हैं? ऑस्ट्रेलिया का प्रवेश द्वार कहते हैं। आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि डार्विन को क्या कहा जाता है, तो आपका उत्तर आएगा डार्विन को कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया का प्रवेश द्वार। डार्विन को क्या कहते हैं भाई साहब? डार्विन को कहते हैं ऑस्ट्रेलिया का प्रवेश द्वार। अब एक बार एक एक की देख लेते हैं। ये वाला ऑस्ट्रेलिया कौन सा है भाई साहब? तो आप कहेंगे इस वाले ऑस्ट्रेलिया को कहेंगे पश्चिम ऑस्ट्रेलिया। बिल्कुल याद कर लीजिएगा, है ना। इस वाले ऑस्ट्रेलिया को क्या कहेंगे? इसे कहते हैं उत्तरी ऑस्ट्रेलिया। इस वाले ऑस्ट्रेलिया को क्या कहेंगे? इसे कहेंगे दक्षिण ऑस्ट्रेलिया। इसके बाद फिर आगे चलेंगे, इस वाले ऑस्ट्रेलिया को क्या नाम देते हैं? क्वींसलैंड। क्या नाम देंगे इसको? क्वींसलैंड कहा जाता है। इस वाले ऑस्ट्रेलिया को क्या कहते हैं? क्वींसलैंड कहते हैं। उसके बाद इस वाले ऑस्ट्रेलिया को क्या कहेंगे? ये साउथ में है तो ये हो गया न्यू साउथ वेल्स। कौन सा वेल्स हो गया भाई साहब? New South Wales. उसके बाद फिर आगे चले तो ये वाला ऑस्ट्रेलिया क्या कहलाता है? तो अपना उत्तर आएगा विक्टोरिया। अब गुरुजी ये तो सारी बातें हो गई है ना। अब ऑस्ट्रेलिया की प्रॉपर राजधानी है वो कौन सी है ना? ऑस्ट्रेलिया के साथियों ध्यान देंगे, जो ऑस्ट्रेलिया की प्रॉपर राजधानी है उस राजधानी के लिए मैं थोड़ा सा अलग कलर की व्यवस्था कर देता हूँ। ये वाली जो राजधानी, ये ऑस्ट्रेलिया की प्रॉपर राजधानी है, जिसे अपन कहते हैं कैनबरा। क्या कहते हैं? कैनबरा, है ना। ऑस्ट्रेलिया जैसे अपने राजस्थान की राजधानी जयपुर है, ठीक है, लेकिन भारत की राजधानी तो कौन सी है? दिल्ली है ना। वैसे पूरे ऑस्ट्रेलिया की राजधानी अगर पूछा जाए तो आपका उत्तर आएगा कैनबरा। और अलग अलग की पूछी जाए तो आप बता सकते हैं डार्विन उत्तर ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, क्वींसलैंड की राजधानी ब्रिस्बेन है, न्यू साउथ वेल्स की सिडनी है, विक्टोरिया की राजधानी मेलबर्न है, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया की एडिलेड है, पश्चिम ऑस्ट्रेलिया की पर्थ और ये डार्विन।
अब जरा गौर करेंगे, ये वाला क्षेत्र मैंने बताया था कौन सा है, तो आपका उत्तर है तस्मानिया। इस वाले को क्या कहते हैं अपन? तस्मानिया कहते हैं। और तस्मानिया की जो मित्रों राजधानी है ना, उस राजधानी का नाम है होबार्ट। क्या नाम है? तस्मानिया की राजधानी कौन सी? होबार्ट। तस्मानिया की राजधानी होबार्ट। चलो गुरुजी ठीक बात है, ये तो हमें आ गया समझ में। अब ये समझ में आ गया तो अपन इसको नए मुद्दे से बातचीत करते हैं ना। अब देखिएगा एक बार अभ्यास के लिए देखिएगा, जैसे ये आपके सामने चार पाँच छः जितने भी शहर दे दिए, तो आप मुझे बताइएगा कि यहाँ पे राजधानी कौन सी है, यहाँ पे राजधानी कौन सी है, फटाफट बताइएगा। देखिए ना, जल्दी से जल्दी से एक बताइएगा कि ये वाला जो आएगा, अगर मैं आपसे पूछूँ यहाँ शहर कौन सा है, यहाँ पर्थ है। उसके बाद मैं आपसे पूछूँ कि यहाँ शहर कौन सा एडिलेड है। अगर मैं बात करूँ कि विक्टोरिया के अंदर शहर कौन सा है तो आप कहेंगे मेलबर्न है। अगर मैं बात करूँ तस्मानिया की राजधानी कौन सी, आप कहेंगे होबार्ट है। ठीक है, अगर मैं बात करूँ कि पूरे ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी, आप कहेंगे कैनबरा है। अगर मैं बात करूँ न्यू साउथ वेल्स की राजधानी कौन सी, आप कहेंगे सिडनी है। अगर मैं बात करूँ क्वींसलैंड की राजधानी कौन सी है तो आपका उत्तर क्या आएगा, क्वींसलैंड की राजधानी ब्रिस्बेन है। कौन सी है? ब्रिस्बेन है। उसके बाद अगर मैं बात करूं कि उत्तर ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है तो आपका उत्तर क्या आएगा, डार्विन है। और डार्विन को ही क्या कहा जाता है, ऑस्ट्रेलिया का प्रवेश द्वार कहा जाता है। डार्विन को क्या कहते हैं भाई साहब, ऑस्ट्रेलिया का प्रवेश द्वार कहते हैं। चलो एक बार रिपीट कर लेते हैं। अब अपने को क्या याद करना है, अपने को केवल और केवल इतना ही याद करना है कि बीएससी करनी है। क्या करनी है? बीएससी की। पहले क्या की? पहले बीएससी की। बीएससी करने के बाद में क्या किया? बीएससी करने के बाद में एमए कर ली। क्या कर ली? एमए। और एमए करने के बाद में क्या किया भाई साहब? पीएचडी कर ली। क्या कर लिया? पीएचडी। ये होगी जी अपने को राजधानी है। अब जरा गौर कीजिएगा, बीएससी का मतलब क्या हुआ? बीए, यानी बी से ब्रिस्बेन, एस से क्या हुआ? सिडनी, सी से क्या हुआ? कैनबरा। ये प्रॉपर ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। एम से क्या हुआ? मेलबर्न, ए से क्या हुआ? एडिलेड, पी एस से क्या हुआ? पर्थ, और डी से क्या हुआ? डार्विन। डार्विन को क्या कहते हैं? उत्तर ऑस्ट्रेलिया का प्रवेश द्वार कहते हैं। और तस्मानिया की राजधानी कौन सी? होबर्ट है। तस्मानिया की होबर्ट। अब देखिएगा आगे चलेंगे अपन। अब आपके सामने पूरा का पूरा मैप आ गया है ना। इस मैप को आप आराम से बड़ी आसानी से देख सकते हैं और एक एक चीज़ों को अच्छे ढंग से कवर कर सकते हैं ना। अब देखिएगा भाई साहब, इसको अगर अपन बात करें, हाँ, इसके अंदर आपको देखना क्या है, पूरे के पूरे ऑस्ट्रेलिया को बड़े ही आसानी से और बड़े ही शानदार ढंग से आप देख सकते हैं। अब देखिएगा, अपन देखते हैं, कोशिश करते हैं इसको देखने की, समझने की। ये वाला हिस्सा क्या है, तो आपको पता है ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट जिसे अपन ने कहा। फिर आपसे पूछा है ये वाला हिस्सा कौन सा है, ये स्पेंसर की खाड़ी है। ये वाला हिस्सा कौन सा है, बास जल संधि है। किस किस के बीच में, तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। उसके बाद में आपको पता है ये क्या है, ये गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया है। ये क्या है, गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया या कारपेंट्रिया की खाड़ी जिसे अपन कहते हैं। उसके बाद ये क्या है, ये जोसेफ की खाड़ी है। उसके बाद ये पूरा का पूरा क्या है, ये तिमोर सागर है। ये पूरा का पूरा क्या है, इंडियन ओशियन, हिंद महासागर है।
इसके ठीक इधर क्या बताया था? कोरल सागर बताया था। ऑस्ट्रेलिया का ये वाला जो पार्ट है ना, इधर क्या है, एक आपका पूरा का पूरा रीफ है। बोले तो रीफ किसे कहते हैं? प्रवाल भीति को कहते हैं, जिसका नाम है ग्रेट बैरियर रीफ या ग्रेट बैरियर प्रवाल भीति जिसे अपन कहते हैं, वृत्त बैरियर रीफ कहते हैं जिसे। विश्व में सबसे बड़ी प्रवाल भीति यही है ना। उसके बाद में बात करेंगे अपन कि ये शहर कौन कौन से हैं। तो अभी आपको बताया, अभी आपको बताया, गौर करते हुए चलेंगे। ये कौन सा शहर दिखाई दे रहा है आपको? ये ब्रिस्बेन है। ब्रिस्बेन के बाद में ये कौन सा है? ये आपका सिडनी है। सिडनी के बाद ऑस्ट्रेलिया की प्रॉपर राजधानी कौन सी है? कैनबरा है। कैनबरा के बाद में देखिए विक्टोरिया की राजधानी कौन सी है? मेलबर्न है। उसके बाद में आपने देखा साउथ जो ऑस्ट्रेलिया है, साउथ ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है? तो आपका उत्तर आएगा एडिलेड है। उसके बाद पश्चिम ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है? तो आपका उत्तर आएगा पर्थ है। उसके बाद में उत्तर ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन सी है? तो आपका अर्थ क्या है? डार्विन है। तो कुल मिला के राजधानियां हो गई। और तस्मानिया की राजधानी कौन सी है? तो आपका उत्तर आएगा तस्मानिया की जो राजधानी है वो कौन सी है भाई साहब? तो आप कहेंगे तस्मानिया की जो राजधानी है वो आपका होबर्ट है। कौन सी है? होबर्ट। तो ये था ऑस्ट्रेलिया का मैप। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसी प्रकार बने रहिएगा। नए नए मैप अपन करते रहेंगे। अगर मैप अपने को याद हो जाएंगे तो अपन सारी चीज़ें एक बार अपन केवल पॉलिटिकल मैप देख रहे हैं ना, उसके बाद फिजिकली भी एक एक अपन महाद्वीप को लेते हुए चलेंगे। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। तब तक के अलविदा, बाय बाय, टेक केयर।